दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel fish farming पर। आप जब मछली पालन का विचार अपने मन में लाते हैं, बहुत सारी योजनाओं को आपको क्रियान्वयन करना पड़ता है। सबसे पहले आपके पास एक तालाब होना अति आवश्यक होता है, जिसका लंबाई चौड़ाई सही ढंग का हो। ज़्यादा छोटा तालाब हो तो उसके लिए हम दूसरे मछली कैटफिश का पालन करने के लिए आपको बताते हैं। जिनके पास हाफ एकड़ का तालाब है वे अपने तालाब में आईएमसी का पालन करते हैं। इसी क्रम में हम आज आपको तीन ऐसे लोगों का नाम बताने जा रहे हैं जो हमसे सीड मंगवाया है, और आप भी जो नंबर दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर आपके, उस नंबर पर फ़ोन करके आप भी हमसे सीड मंगा सकते हैं। तो एक आदमी एमपी के हैं, railway station railway junction Katni, नाम है उनका अभिषेक सिंह बघेल जी। वे कतला, जयंती रोहू, अमूर कार्प, ये तीन वेराइटी का सीड हमसे मंगाए हैं। उनका बिल्टी भी हम स्क्रीन पर आपको जो बिल्टी हम भेजे हैं, रेल में बिल्टी बनवा करके भेजे हैं उनको, वह बिल्टी भी जो स्क्रीन पर है दिखाई दे रहा है वही है। दूसरा नाम है धर्मेंद्र जी, ये फतेहपुर यूपी का हैं और इनका सीड प्रयागराज जंक्शन यानी इलाहाबाद जंक्शन पर गया है। धर्मेंद्र जी, बहुत बहुत धन्यवाद है आपका भी। पप्पू यादव जी, ये मुगल सराय जंक्शन पर इनको सीड हमने प्रोवाइड कराया है। पंडित दीनदयाल उपाध्याय जो मुगल सराय के नाम से भी जाना जाता है। तीन लोग ऐसे हैं जिनका सीड आज हम भेजे हैं। ऐसे तो अनेकों लोगों को भेजे हैं, लेकिन इन्हीं तीन लोगों को इस वीडियो के माध्यम से आप सारे लोगों को जानकारी देना चाह रहे हैं। आपको भी अगर अमूर कार्प, जयंती रोहू, ग्रास कार्प, किसी भी मछली या कैटफिश का पालन करना हो तो जो नंबर दिखाई दे रहा है उस पर आप कॉल करके हमसे सीड मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, हम बात करना चाह रहे थे कि जिनके पास छोटा तालाब है वे कैटफिश का ही पालन करें। कैटफिश के अंतर्गत कैटफिश में अगर आपको पंगास का पालन करना चाहते हैं, पंगास पाल सकते हैं। मांगुर, देसी वाली मांगुर अच्छे क्वालिटी की है, रेट काफ़ी बेहतर मिलता है आपको, ज़्यादा दिनों तक पालन नहीं करना पड़ता है। उसके बाद आता है सिंघी मछली, इसका भी पालन आप अपने तालाब में, छोटे तालाब में कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं जिनके पास हाफ एकड़ या उससे बड़ा तालाब है, वही आईएमसी का पालन अपने तालाब में करें। छोटे तालाब वाले प्लीज़ कैटफिश का ही पालन करें। बड़े तालाब वाले कैटफिश के साथ साथ आईएमसी का भी पालन कर सकते हैं। वे उन पर डिपेंड करता है कि कौन सी मछली का पालन वे करना चाहते हैं। आप लोगों को लग रहा होगा कि एक ही बातों को मैं प्रत्येक वीडियो में दोहराता हूँ। जो हमारे सब्सक्राइबर हैं उनको तो पता है, जो पुराने मछली पालक हैं उनको पता है कि कौन सी मछली कितना डालना चाहिए अपने तालाब में, किस तरह के तालाब में किस तरह की मछलियाँ का पालन करना चाहिए। लेकिन दोस्तों, आज भी बहुत सारे नए मछली पालक हैं, वे उनको पता नहीं है, वे हमसे डिमांड करते हैं बीस गुना तीस के तालाब में आईएमसी का पालन का सीड का डिमांड करते हैं, सीड मंगवाना चाहते हैं। तो जो फ़ोन कर लेते हैं उनको तो हम समझा देते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो बिना हमसे कांटेक्ट किए अपने तालाब में, छोटे तालाब में आईएमसी का पालन करना आरंभ कर देते हैं। तो उनसे कहना चाहेंगे कि आपका ग्रोथ बेहतर नहीं आएगा। इस बहुत सारे लोगों का है, छोटा तालाब है, अब हाफ एकड़ का तालाब है, एक बंधु से बात करने का मौका मिला, किसी सीड सेलर उनको चालीस हज़ार बच्चा डलवा दिया, दो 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 इंच ढाई ढाई इंच का बच्चा डलवा दिया, एक एकड़ में चालीस हज़ार बच्चा, और उसमें भी सिर्फ कतला का मछली डाल दिए हुए। अब बताइए आज के डेट में भी उनको पता नहीं है, हमारे सब्सक्राइबर लोगों को तो पता है, लेकिन जो नए मछली पालक हैं उनको पता नहीं है कि कितना सीड डालना है कितने एरिया में। बार बार हम वीडियो बना रहे हैं, दूसरे लोगों को भी काफ़ी वीडियो आप लोग देखते हैं, फिर भी इस तरह की गलतियां कर लेते हैं और हमसे दवा के बारे में पूछते हैं कि क्या दवा हम डालें इसमें कि ग्रोथ जल्दी आए। अरे भैया, जब इस तरह से इस क्वांटिटी में आप बीज डालेंगे अपने तालाब में तो कोई भी दवा डाल देंगे, कैसे मछलियों का ग्रोथ हो जाएगा। तो हम बताना चाहेंगे कि हर समय आप ध्यान रखें, जिनके पास छोटा तालाब है कैटफिश का ही पालन करें। बड़े तालाब वाले भी अगर आईएमसी का पालन करना चाहते हैं तो उसका एक रेशियो आता है, जैसे ऊपर की मछली फोर्टी परसेंट डालना है, बीच की मछली थर्टी परसेंट डालना है, नीचे की मछली भी थर्टी परसेंट डालना है। तो इसका रेशियो आपको बना कर रखें। सिर्फ जो सीड सेलर है उसी की बातों में आकर के, उसके झांसे में आकर के आप जैसे तैसा सीड नहीं डाल दें। जो रेशियो हम लोग वीडियो में बताते हैं उसी रेशियो के अनुरूप आपको अपने तालाब में सीड स्टॉक करना होगा, तभी मछलियों का ग्रोथ आएगा दोस्तों। नहीं तो लाख भोजन करा लेंगे, अनेकों तरह की दवाइयाँ, प्रोबायोटिक्स का प्रयोग आप कर लेंगे, लेकिन ग्रोथ नहीं आएगा। और यही एक मुख्य कारण है आपके तालाब में अमोनिया बढ़ने का, पीएच में उतार चढ़ाव आते रहने का, ऑक्सीजन कम हो जाने का। तो सारी बातों पर ध्यान रखेंगे तभी जाकर के आपकी मछलियों का ग्रोथ अच्छी तरह से आएगा। और सीड स्टॉक करने में लेट नहीं करें, सीड आपको जल्द से जल्द अपने तालाब में डाल देना चाहिए। अभी भी बहुत सारे लोग हैं जो सीड स्टॉक नहीं किए हैं, तो जो नंबर दिखाई दे रहा है स्क्रीन पर, उस नंबर पर कॉल करके आप हमसे सीड मंगवा सकते हैं, चाहे वह कैटफिश का हो, आईएमसी का हो। आईएमसी में अच्छी क्वालिटी का जयंती रोहू, जीआई कतला, अमूर कार्प, ब्लैक कार्प, इन सारे मछलियों का सीड हमारे पास उपलब्ध है और आपको सही समय पर आपके रेलवे जंक्शन तक हम भेजते हैं। एक बार फिर अभिषेक सिंह बघेल जी बहुत बहुत धन्यवाद, धर्मेंद्र जी बहुत बहुत धन्यवाद, पप्पू यादव जी बहुत बहुत धन्यवाद सीड मंगवाने के लिए, धन्यवाद सारे लोगों को धन्यवाद।